Hello friends, welcome to my YouTube channel large animal vet. आज हम बात करेंगे इंजेक्शन मेट्रोनिड़ाज़ोल की। मेट्रोनिड़ाज़ोल एक इंजेक्शन ऐसा है जो पशु चिकित्सा में बहुत ही ज़्यादा उपयोग में लिया जाता है। तो मेट्रोनिड़ाज़ोल कौन से कौन से पशुओं में कितनी मात्रा में कौन सी बीमारियों में यूज़ किया जाता है, प्रेगनेंसी सेफ है या नहीं है, उसकी कितनी डोज हमें देनी है, इस सब के बारे में आज हम विस्तार से चर्चा करेंगे। लेकिन उससे पहले अगर आप मेरे चैनल से नए जुड़े हैं या अभी तक आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें। साथ में बेल वाला आइकन दबाकर ऑल वाला ऑप्शन भी चुने ताकि भविष्य में आने वाली हर वीडियो की नोटिफिकेशन आपको समय-समय पर मिलती रहे। तो इंजेक्शन मेट्रोनिड़ाज़ोल जो है वो नाइट्रोइमिडाजोल ग्रुप का एक एंटीबायोटिक है जो कि बैक्टीरियोसाइडल है। बैक्टीरियोसाइडल का मतलब होता है कि बैक्टीरिया को किल करने वाला, बैक्टीरिया को मारने वाला एंटीबायोटिक है जो कि अनएरोबिक बैक्टीरिया पे काम करता है। जो एरोबिक बैक्टीरिया होते हैं उन पर ये ज़्यादा असरदार नहीं होता है। तो अनएरोबिक बैक्टीरिया का मतलब है जिन बैक्टीरिया को ग्रोथ और मल्टीप्लिकेशन के लिए ऑक्सीजन की ज़रूरत नहीं होती है, वो ऑक्सीजन के एब्सेंस में ही उनकी ग्रोथ होती है, मल्टीप्लिकेशन होता है, तो ऐसे बैक्टीरिया को अनएरोबिक बैक्टीरिया कहते हैं। और मेट्रोनिड़ाज़ोल जो है वो अनएरोबिक बैक्टीरिया पर ही अच्छे से काम करता है। जो एरोबिक बैक्टीरिया होते हैं उन पर ये ज़्यादा असरदार नहीं है, ज़्यादा प्रभावी नहीं है। तो वेटरनरी फील्ड में ज़्यादातर नाइट्रोइमिडाजोल ग्रुप के सिर्फ दो एंटीबायोटिक यूज़ में लिए जाते हैं, जो कि एक है मेट्रोनिड़ाज़ोल और दूसरा है टिनिडाजोल। तो मेट्रोनिड़ाज़ोल जो है वो अगर हम उसको ओरली देते हैं, जैसे कि बोलस के रूप में या लिक्विड के रूप में, तो भी वो गैस्ट्रोइंटेस्टाइनल ट्रैक्ट से अच्छी तरह से एब्जॉर्ब होता है। और मेट्रोनिड़ाज़ोल जो है वो जो बॉडी फ्लूइड और टिश्यू होते हैं तो उनमें वो अच्छी तरह से डिस्ट्रीब्यूट होता है। तो जैसे कि ब्रेन और सेरेब्रोस्पाइनल फ्लूइड है तो इनमें ये अच्छे से डिस्ट्रीब्यूट होता है। और मोस्टली ये ग्राम पॉजिटिव और ग्राम निगेटिव दोनों तरह की बैक्टीरिया पे काम करता है। दोनों तरह के बैक्टीरिया पे ये बहुत ही असरदार एंटीबायोटिक है, लेकिन सिर्फ gram positive, gram negative anaerobic bacteria, मतलब जो जिन बैक्टीरिया को ग्रोथ और मल्टीप्लिकेशन के लिए ऑक्सीजन की ज़रूरत नहीं होती है, उन्हीं gram negative gram positive bacteria पर ये अच्छे से काम करता है। और जो जो बैक्टीरिया को ग्रोथ और मल्टीप्लिकेशन के लिए ऑक्सीजन की ज़रूरत होती है, यानी कि एरोबिक बैक्टीरिया होते हैं, तो उन एरोबिक बैक्टीरिया के अगेंस्ट ये काम नहीं करता है, एरोबिक बैक्टीरिया पर ये इफ़ेक्टिव नहीं है। जैसे कि ये ग्राम पॉजिटिव, ग्राम निगेटिव और एरोबिक बैक्टीरिया जो है उन पर बहुत इफ़ेक्टिव है। उसी तरह से वैरायटी ऑफ प्रोटोजोआ पर भी इफ़ेक्टिव है, यानी कि बहुत सारे जो प्रोटोजोअल डिसीज़ होती है उनमें भी ये बहुत असरदार एंटीबायोटिक है, उनमें भी बहुत अच्छी तरह से ये काम करता है। तो अब हम बात करते हैं कि मेट्रोनिड़ाज़ोल इंजेक्शन को हम कहाँ कहाँ पर यूज़ कर सकते हैं। तो जैसे कि मैंने पहले ही कहा है कि जहाँ पर एरोबिक बैक्टीरिया का इन्फेक्शन है, तो पर्टिकुलरली जैसे कि अगर रूमेन के अंदर या इंटेस्टाइन के अंदर कोई प्रॉब्लम है, कोई इन्फेक्शन है, रूमेन में अगर कोई इन्फेक्शन हो गया है तो वहाँ पर मेट्रोनिड़ाज़ोल बहुत अच्छी तरह से काम करता है। साथ ही में अगर जो इंटेस्टाइन है, इंटेस्टाइन में अगर कुछ इन्फेक्शन हो गया है, चाहे वो प्रोटोजोल हो या एरोबिक बैक्टीरिया का हो, तो उस कंडीशन में जब इंटेस्टाइन में इन्फेक्शन होता है तो वहाँ पर मेट्रोनिड़ाज़ोल इंजेक्शन जो है वो बहुत अच्छे से काम करता है। सिर्फ इंजेक्शन ही नहीं, वो चाहे ओरल लिक्विड हो या फिर ओरल फॉर्म में जो टैबलेट आते हैं, बोलस आते हैं, तो ऐसी कंडीशन में मेट्रोनिड़ाज़ोल ड्रग बहुत अच्छी तरह से काम करता है। तो इंटेस्टाइन में जब पर्टिकुलरली इन्फेक्शन होता है तो पशुओं में डायरिया होता है, उसमें कभी-कभी डायरिया में खून भी आता है, तो ऐसी सिचुएशन में मेट्रोनिड़ाज़ोल बहुत ही अच्छे से काम करता है। और डायरिया खून के साथ हो या बगैर खून के साथ हो, जैसे जैसे कि उसमें म्यूकस आ रहा हो, तो ऐसी भी कंडीशन में हम मेट्रोनिड़ाज़ोल का यूज़ कर सकते हैं और वहाँ पर भी हमें बहुत अच्छे से रिजल्ट मिलता है। तो लीवर इन्फेक्शन जब पशु में होता है, चाहे वो किसी तरह का भी लीवर इन्फेक्शन हो, क्योंकि ये बैक्टीरिया के साथ साथ प्रोटोजोआ पर भी काम करता है। तो जैसे कि लीवर में अगर एब्सेस हो गया हो या अदर कोई इन्फेक्शन हो गया हो, तो वहाँ पर भी मेट्रोनिड़ाज़ोल को हम यूज़ कर सकते हैं और अच्छा रिजल्ट पा सकते हैं। साथ ही साथ अगर स्किन इन्फेक्शन है, आई में कोई इन्फेक्शन है, ईयर में कोई इन्फेक्शन है, तो वहाँ पर भी हम मेट्रोनिड़ाज़ोल का यूज़ कर सकते हैं। इतना ही नहीं कि मेट्रोनिड़ाज़ोल जो है वो बॉडी और टिश्यू फ्लूइड में बहुत अच्छे से डिस्ट्रीब्यूट होता है, जैसे कि सेरेब्रोस्पाइनल फ्लूइड है, ब्रेन है, तो वहाँ पर भी अगर कोई इन्फेक्शन है तो हम मेट्रोनिड़ाज़ोल का उपयोग कर सकते हैं।
जैसे कि पशुओं में ब्लैक क्वार्टर होता है तो ब्लैक क्वार्टर में हम पेनिसिलिन के साथ मेट्रोनिड़ाज़ोल का यूज़ करके बहुत अच्छे से उसका रिज़ल्ट पा सकते हैं, क्योंकि मेट्रोनिड़ाज़ोल जो है वो अनएरोबिक बैक्टीरिया पर ही काम करता है और जो ब्लैक क्वार्टर होता है वो अनएरोबिक टाइप का बैक्टीरिया है जो क्लोस्ट्रीडियम ग्रुप का है। तो इसलिए अगर हम ब्लैक क्वार्टर में मेट्रोनिड़ाज़ोल का यूज़ करते हैं तो वहाँ पर हमें बहुत ही अच्छा रिजल्ट देखने को मिलता है। इसको हमें पेनिसिलिन के साथ लगाना होता है। अगर गाय भैंस या फिर जो भेड़ बकरी होती है उनके अगर यूटेरस में इन्फेक्शन हो जाता है, वहाँ पर अगर कभी पस भर जाता है या इन्फ्लेमेशन हो जाता है, वहाँ से जो डिस्चार्ज आता है वो बहुत ही बैड स्मेलिंग होता है, तो ऐसी कंडीशन में भी हम मेट्रोनिड़ाज़ोल को इंट्रायूटेराइन और इंट्रावेनस दोनों रूट से भी हम यूज़ करके उसका अच्छा रिजल्ट ले सकते हैं। तो मेट्रोनिड़ाज़ोल को अक्सर जो यूज़ किया जाता है तो कॉम्बिनेशन में बहुत सारे ऐसे बोलस टैबलेट आते हैं जो हमें मार्केट में अवेलेबल है, जैसे कि सिप्रोफ्लॉक्सासिन के साथ, क्योंकि ये gram positive gram negative anaerobic bacteria पे काम करता है और जो अदर एंटीबायोटिक इसके साथ मिलाया जाता है जैसे कि सिप्रोफ्लॉक्सासिन है, तो वो ग्राम मतलब ग्राम निगेटिव ग्राम पॉजिटिव दोनों बैक्टीरिया पे काम करता है, लेकिन वो अनएरोबिक बैक्टीरिया पे काम नहीं करता, वो एरोबिक बैक्टीरिया पे काम करता है। तो इसीलिए इसका कॉम्बिनेशन भी मार्केट में अवेलेबल है, जिसकी वजह से ये अच्छे से काम कर सके। जैसे कि मार्केट में हमें सिफ्लॉक्स टीजर नाम से बोलस मिलती है, जिसके अंदर सिप्रोफ्लॉक्सासिन और टिनिडाजोल होता है, जो कि नाइट्रोइमिडाजोल ग्रुप का ही एक एंटीबायोटिक है। तो इसी तरह से उसकी जो स्पेक्ट्रम होती है वो बढ़ाने के लिए उसको दूसरे एंटीबायोटिक के साथ भी कंबाइन करके यूज़ किया जाता है। पशु में अगर पेरिटोनाइटिस हो गया है या फिर सर्जरी करनी है पशु की, तो उसके दौरान सर्जरी के पहले या सर्जरी के बाद या फिर सर्जरी होने के बाद या किसी और कारण से पशु में अगर पेरिटोनाइटिस डेवलप होता है तो उस कंडीशन में भी मेट्रोनिड़ाज़ोल का ही यूज़ किया जाता है, क्योंकि मेट्रोनिड़ाज़ोल का वहाँ पर बहुत ही अच्छा रिजल्ट मिलता है। तो अब हम बात करते हैं इसके डोज रेट की। तो मेट्रोनिड़ाज़ोल इंजेक्शन का जो डोज है वो 20 एम जी पर के जी बॉडी वेट के हिसाब से डिवाइडेड डोज में इसको देना होता है और इसका सिर्फ और सिर्फ आईवी रूट से, अगर पेरेंटल रूट की हम बात करें तो सिर्फ आईवी रूट से हम इसको लगा सकते हैं, इसको आईएम या सबकट रूट से नहीं लगाना है। एक तो आईवी इंजेक्शन लगा सकते हैं या फिर जो बोलस लिक्विड फॉर्म में आते हैं उसको ओरली दे सकते हैं। तो इस तरह से हम मेट्रोनिड़ाज़ोल को जो प्रोटोजोअल डिसीज होते हैं जैसे कि अमीबियासिस, जियार्डियासिस, ट्राइकोमोनियासिस, तो इनमें भी हम मेट्रोनिड़ाज़ोल का यूज़ कर सकते हैं। और जहाँ पर अनएरोबिक बैक्टीरियल इन्फेक्शन होता है वहाँ पर भी मेट्रोनिड़ाज़ोल का यूज़ कर सकते हैं। तो अब बात करते हैं हम इसके कॉन्ट्राइंडिकेशन की। तो हमें इसको बहुत ज़्यादा लंबी देर तक यूज़ में नहीं लेना है, क्योंकि ये अगर हम बहुत ज़्यादा प्रोलॉन्ग यूज़ करते हैं तो इसके कार्सिनोजेनिक इफेक्ट हमें देखने को मिलते हैं और अगर ओवरडोज करते हैं तो वहाँ पर न्यूरोलॉजिकल डिस्टर्बेंस देखने को मिलता है। तो इसीलिए हमें इसका ना प्रोलॉन्ग यूज़ करना है और ना ही इसको ओवरडोज यूज़ करना है। तो हमें इसको 20 एम जी पर के जी बॉडी वेट के हिसाब से आईवी लगाना है डिवाइडेड डोज में। तो जैसे कि आप ये स्क्रीन पर देख रहे हैं, ये 100 एम एल की बॉटल आती है मेट्रोनिड़ाज़ोल की, जिसमें 500 एम जी टोटल मेट्रोनिड़ाज़ोल होता है, यानी कि 5 एम जी पर एम एल इसका कॉन्सेंट्रेशन होता है। तो एनिमल के वेट के अकॉर्डिंग आप उसका डोज रेट कैलकुलेट करके आपको खुद नहीं लगाना है, ये आपके पशु चिकित्सक का काम है, उनके ही सलाह के अनुसार या उनके हाथ से ही वो इसको लगाएंगे, उसका ट्रीटमेंट करेंगे। अब रही बात इसकी प्रेगनेंसी सेफ है या नहीं है, तो जहाँ तक हो सकता है हमें इसको प्रेगनेंसी में भी अवॉइड करना है। तो मेरे साथ बने रहने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।